Hello students, welcome to the Global World Academy. चलिए आज के सेशन को स्टार्ट करते हैं। सेशन में आज हम लोग यहाँ पर कंप्लीट करने जा रहे हैं फीमेल सुपरवाइजर महिला पर्यवेक्षक का Previous Year Paper, जिससे कि हम लोगों ने एक सीरीज स्टार्ट करी थी जिसमें हम लोग 25 MARCH 2017 का जो पेपर है उसे यहाँ पर कंप्लीट कर रहे थे। इसका फर्स्ट शिफ्ट हम लोग यहाँ पर कंप्लीट कर रहे हैं, जिसमें सेक्शन 1 जो है पोषण व स्वास्थ्य, वो आपसे प-, अ, 55 नंबर का यहाँ पर पूछा जाता है और 45 नंबर में आपसे पूछा जाता है यहाँ पर जनरल नॉलेज एंड एबिलिटीज़ के बारे में। ठीक है, अब इसमें ऐसा कोई फिक्स क्राइटेरिया नहीं है कि 55 नंबर में बोला है तो ये 55 में ही पूछेंगे, या 45 नंबर में इन्होंने जीके और जनरल एबिलिटी जस्ट लाइक मैथ्स रीजनिंग के क्वेश्चंस पूछे हैं तो वो 45 इनका फिक्स है। पूरा पेपर जो है 200 नंबर का है और सारी चीज़ें मिक्स चलती है। कई मैथ्स के क्वेश्चन कई शिफ्ट में बहुत कम है, किसी में बहुत ज़्यादा है, किसी में हेल्थ और ये जो अपना पोषण व स्वास्थ्य है, है ना, हेल्थ हाइजीन वाला, हेल्थ एंड न्यूट्रिशन वाला जो है, इसके क्वेश्चंस बहुत ही ज़्यादा हैं। ठीक है, तो आप ये मानकर चलिए कि इसमें मिक्स क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे, पूरा पेपर एक साथ यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। ठीक है, जैसे कि इसमें सेक्शन तो बिल्कुल डिवाइड कर रखे हैं। सेक्शन 2 जिसे 55 नंबर का पेपर अपन ने कंप्लीट कर लिया है, उसका playlist आप सभी को कमेंट बॉक्स में भी मिल जाएगा, तो वहां से जाकर भी आप उसे चेक कर सकते हैं। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं अपने आज के सेकंड सेक्शन को, जो कि आपसे 45 नंबर का यहाँ पर पूछा जाता है। इसका फर्स्ट पार्ट अभी अपन यहाँ पर कंप्लीट करेंगे। फर्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा, निम्न में से कौन सी योजना के अंतर्गत पूर्ण शक्ति केंद्र नामक पायलट प्रोजेक्ट को यहाँ पर स्टार्ट किया गया था? Under which of the following scheme was the pilot project Purna Shakti Kendra launched? सबसे पहले राष्ट्रीय बाल स्वास्थ्य कार्यक्रम के द्वारा, समन्वित बाल विकास योजना के द्वारा, समेकित बाल संरक्षण योजना के द्वारा, या फिर राष्ट्रीय महिला सशक्तिकरण मिशन के लिए पूर्ण शक्ति केंद्र को प्रोत्साहित या फिर यहाँ पर लाया गया था, शुरुआत यहाँ पर करी गई थी। सबसे पहले तो अगर हमें ये पता है कि पूर्ण शक्ति केंद्र है क्या, बेसिकली ये जो वो चीज़ है कि मांग और आपूर्ति वाला, कि जो भी आवश्यकता लग रही है, जिस भी चीज़ की डिमांड है, हमें क्या करना है, उस चीज़ को सप्लाई करना है। ठीक है, तो उस केस में जो है पूर्ण शक्ति केंद्र को लाया गया था, और ये किसके लिए लाया गया है, राष्ट्रीय महिला सशक्तिकरण मिशन के लिए। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर डी जो है अपना यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, national mission for empowerment of women के लिए इसे लाया गया था। क्या कंसेप्ट है ये, है ना, देखो पूर्ण शक्ति केंद्र जिसे पीएसके के रूप में इन शॉर्ट यहाँ पर कहा जाता है, एक कॉन्वर्जेंस मॉडल है जो कि लक्ष्य करता है, जो कि टारगेट करता है यहाँ पर महिलाओं से संबंधित सेवाओं की मांग और आपूर्ति के बीच में जो गैप है, है ना, जैसे जो डिमांड है वो सप्लाई उस समय पर नहीं हो पा रही है, है ना, इसको कम करने के लिए, इस गैप को कम करने के लिए यहाँ पर इसको लाया गया था। परियोजना में जिला, ब्लॉक और ग्राम पंचायत स्तर पर अभिसरण केंद्र यहाँ पर स्थापित करना शामिल है। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन की, अ, बात करते हैं। इसमें पूछा गया है what is the full form of TRIFED. TRIFED का पूर्ण रूप यहाँ पर क्या है?
चार ऑप्शन आपके सामने। इस पेपर में कई सारे क्वेश्चन जो है आप एक टॉपिक वाइज इसको प्रिपेयर कर लें, जैसे कि पेपर अगर आप विजिट करेंगे तो आपको इसमें फुल फॉर्म के कई सारे क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, इसमें सन वाले कई सारे क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, कौन सी योजना कब लेकर आई गई थी। थर्ड पॉइंट आप यहाँ पर देख सकते हैं, इसमें नंबर वाले क्वेश्चन बहुत सारे हैं कि कितने ग्राम कैलोरी आवश्यकता है, कितने किलो कैलोरी पर डे होना चाहिए, कार्बोहाइड्रेट कितना लेना चाहिए, ऐसे नंबर वाले क्वेश्चन बहुत ज़्यादा हैं। दैट मीन्स कि आपको इनको एक बार एक जगह नोट डाउन जरूर से कर लेना चाहिए। चलिए इस क्वेश्चन का आंसर करिएगा। ट्राइफेड का full form tribal cumulative marketing development federation of India limited, tribal corporation of marketing and development federation, tribal cooperative marketing development federation of India limited, या फिर ये ट्राइबल कलेक्टिव है। देखो क्या आंसर यहाँ पर करेक्ट होगा, ट्राइबल कॉर्पोरेशन है या cooperative marketing and development federation of India limited है। तो सही आंसर है यहाँ पर अपना ऑप्शन नंबर सी। क्या है? Tribal cooperative marketing development federation of India limited TRIFED का फुल फॉर्म है। ठीक है, इस चीज को जरूर से आप नोट डाउन कर लेना। अगला क्वेश्चन देखते हैं, जैव तंत्र में उपस्थित निम्न यौगिकों पर विचार करिए। देखो ऐसे पेपर में मेंशन किया है कि हम लोग इसमें जो है आपका जनरल नॉलेज और यहाँ पर पूछेंगे आपसे जनरल एबिलिटी वाले क्वेश्चन। ठीक है, लेकिन इसमें भी बहुत सारे क्वेश्चन आपको साइंस के देखने को मिल जाएंगे। ठीक है, तो आप ये मानकर चलना कि सभी चीजें इसमें मिक्स रहेगी। जैव तंत्र में उपस्थित निम्न यौगिकों पर आपको विचार करना है। इसमें पूछा है कि जैविक तंत्र में कार्यात्मक इकाई के रूप में कौन कार्य करेगा, हार्मोन, एंजाइम और लिपिड। बिल्कुल तीनों ही जो है हमारे जैव तंत्र की इकाई है, हमारा शरीर जो बना है इससे ही मिलकर बना है, इन हमारे शरीर में ये चीजें पाई जाती है। जैविक तंत्र में, लिविंग सिस्टम में ये सारी चीजें होती है। दैट मीन्स तीनों ही चीजें हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। हार्मोन्स भी इंपॉर्टेंट है, है ना, जैसे कि कितने प्रकार के हार्मोन हमारे शरीर में पाए जाते हैं जो हमारी बॉडी रिलीज यहाँ पर करती है। एंजाइम भी जरूरी है भोजन के पाचन के लिए, लिपिड भी यहाँ पर जरूरी है, राइट। तो तीनों ही चीजें यहाँ पर करेक्ट है। चलिए अब कुछ मैथ्स के क्वेश्चन भी इसके अंदर है, मैथ्स के क्वेश्चन भी हम लोग यहाँ पर सॉल्व कर लेते हैं। देखो सबसे पहला क्वेश्चन यहाँ पर क्या कहा जा रहा है, फर्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा। नौ वस्तु का विक्रय मूल्य है ना, जैसा क्वेश्चन में दे रखा है कि जो नौ वस्तु हैं इनका विक्रय मूल्य मतलब सेलिंग प्राइस बारह वस्तु के क्रय मूल्य के बराबर है। लाभ या हानि प्रतिशत की गणना करिए। और ऑप्शन देखने से लग रहा है कि अपन को ये भी निकालना पड़ेगा कि प्रॉफिट हुआ है तो कितना हुआ है और लॉस हानि हुई है तो कितनी हुई है। ठीक है, तो ऐसा ही एक क्वेश्चन अगली शिफ्ट में रिवर्स ऑर्डर में पूछा गया है कि नौ वस्तु का क्रय मूल्य बारह वस्तु के विक्रय मूल्य के बराबर है। मतलब इस टाइप के क्वेश्चन ये पूछेगा आपसे। ये बहुत कम समय में होने वाले क्वेश्चन है तो बहुत फटाफट आप इनको करके निकल सकते हैं। जैसे कि अगर नौ वस्तु का विक्रय मूल्य बारह के क्रय मूल्य के बराबर है, नौ वस्तु का विक्रय मूल्य बारह के क्रय मूल्य मतलब सीपी के यहाँ पर बराबर हो गया है ना, ये वाला चीज। ठीक है, कॉस्ट प्राइस के बराबर और सेलिंग प्राइस, तो एक का अपन सेलिंग प्राइस निकाल लेते हैं, है ना। आप चाहे तो इसको एसपीसीपी को एक्स वाई कर ले और नहीं भी करे तो कोई दिक्कत नहीं है, समझने में आसानी हो जाएगी।
तो एक वस्तु का विक्रय मूल्य किसके बराबर हो जाएगा, ऐसे आप समझ लो, चूंकि नौ वस्तु का विक्रय मूल्य बारह के क्रय मूल्य के बराबर है, तो एक वस्तु का विक्रय मूल्य बारह बटे नौ के क्रय मूल्य के बराबर होगा। अब इसी से आपको ये समझ में आ जाएगा कि प्रॉफिट हो रहा है कि लॉस यहाँ पर हो रहा है। अब आप देखो कि जहां पर आप एक वस्तु को वन पॉइंट बारह बटे नौ मतलब कि वन पॉइंट समथिंग कुछ आएगा, अगर आप इसको इससे भाग लगाएंगे तो वन पॉइंट मतलब उसी में आप एक से ज़्यादा वस्तु को खरीद सकते हैं। जहां पर आप एक वस्तु बेचेंगे उतने में आप डेढ़ वस्तु को खरीद सकते हैं, मतलब कहीं ना कहीं आपको थोड़ा फायदा तो हो रहा है, ठीक है। मतलब यहाँ पर जो होगा आपका क्या हो जाएगा, प्रॉफिट हो जाएगा। और यहीं से अपना लगेगा प्रॉफिट परसेंटेज का फॉर्मूला। प्रॉफिट परसेंट क्या होता है, S P minus C P divide by C P into hundred होता है। मतलब कि हिंदी में लिखूं तो विक्रय मूल्य माइनस क्रय मूल्य डिवाइड बाय क्रय मूल्य इंटू हंड्रेड अपना यहाँ पर हो जाएगा, राइट। बस प्रॉफिट परसेंट को हम लोगों को यहाँ पर निकालना है, है ना। एसपी कितना दे रखा है बताओ, हमको नहीं पता। यहाँ पर हमने बोला है कि वन का एसपी जो है, एक वस्तु का जो विक्रय मूल्य है बारह बटा नौ वस्तु के क्रय मूल्य के बराबर होगा, और इस सीपी को या क्रय मूल्य को एज इट इज रहने देते हैं, नीचे भी सीपी दे ही रखा है, इंटू हंड्रेड अपन यहाँ पर कर लेते हैं। तो बारह बटा नौ और यहाँ पर मान लो एक है, इसका एलसीएम ले लो, है ना, कितना हो जाएगा, तीन बटा नौ सीपी यहाँ पर हो जाएगा। नीचे ऑलरेडी सीपी दे रखा है, इंटू हंड्रेड अपन यहाँ पर कर लेंगे, सीपी से सीपी कट हो जाएगा, ये कितना हो जाएगा, तीन बटा नौ मतलब सौ बटा तीन यहाँ पर हो जाएगा, एक बटा तीन हो गया, इंटू सौ करेंगे सौ बटा तीन, तो ये हो जाएगा तैंतीस दशमलव तीन तीन परसेंटेज का अपन को क्या हुआ है, साढ़े तैंतीस परसेंट का यहाँ पर प्रॉफिट हुआ है। बस आपको ये वाली लाइन लिखना आ गई ना तो फिर कोई दिक्कत नहीं, फिर पूरे क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा, क्योंकि फॉर्मूला तो याद है आपको। एक वस्तु का सीपी एक, एक वस्तु का जो विक्रय मूल्य एसपी है वो डेढ़ वस्तु, लगभग डेढ़ वस्तु के क्रय मूल्य के बराबर है। मतलब जहां पर आप एक वस्तु बेच रहे हैं उतने ही पैसे में आप उस डेढ़ वस्तु को खरीद सकते हैं। दैट मीन्स फायदा ही फायदा है, है ना। तो प्रॉफिट परसेंट निकाल लेंगे, SP minus CP divide by CP into hundred हो जाएगा, या हिंदी में विक्रय मूल्य माइनस क्रय मूल्य डिवाइड बाय क्रय मूल्य इंटू हंड्रेड हो जाएगा, है ना। एक बार और मैं सिंपल सी लैंग्वेज में यहाँ पर लिख देती हूँ, कुछ इस तरीके से ये हो जाएगा, बारह बटा नौ CP minus CP divide by CP into hundred. बारह में से नौ गए तो तीन बचेंगे, ये अपन ने एलसीएम ले लिया, पूरे के बटे में सीपी है, इंटू हंड्रेड अपन यहाँ पर कर देंगे, तो ये कितना हो जाएगा, एक बटा तीन, सीपी से सीपी कट हो गया, इंटू हंड्रेड हो गया, ये सौ बटा तीन हो गया, और अपन को पता ही चल गया था प्रॉफिट होगा, तो साढ़े तैंतीस परसेंट का प्रॉफिट होने की यहाँ पर संभावना है, ठीक है। ऑप्शन नंबर वन करेक्ट हो जाएगा। ऐसे उल्टा वाला भी करके देख लो, समझ में आ जाएंगे, लॉजिक्स क्लियर हो जाएंगे। क्वेश्चन कुछ इस तरीके से था, कि नौ वस्तुओं का क्रय मूल्य, अब की बार इसको सीपी बना दिया है, है ना, एग्जाम्पल है ये, ठीक है। नौ वस्तु का क्रय मूल्य बारह वस्तु के विक्रय मूल्य के बराबर है, मतलब जहां पर क्रय मूल्य लिखा हुआ है वहां पर इन्होंने विक्रय कर दिया और जहां विक्रय लिखा है वहां क्रय कर दिया। तो इसको भी आप ऐसे ही सॉल्व कर लो कि एक का जो सीपी है वो कितने के इक्वल हो जाएगा, बारह बटा नौ के एसपी के इक्वल हो जाएगा, ठीक है। ये लिख, ये लाइन लिखना आ गई, इस लाइन को कैसे लिखते हैं, है ना, वो चूंकि इसलिए अपन करते थे ना स्कूल में मैथ्स में, वही वाली चीज़ है कि एक वस्तु का सीपी बारह बटा नौ वस्तु के विक्रय मूल्य के बराबर है। जहां पर आप एक वस्तु बेच रहे हैं उतने में जो है आपकी क्या हो पा रही है, नुकसान यहाँ पर हो रहा है, साफ साफ दिख रहा है कि एक वस्तु का क्रय मूल्य मतलब एक वस्तु खरीदने में आपको जितना पैसा लग रहा है उससे ज़्यादा पैसा आपको जो है वस्तु को बेचने में लग रहा है, मतलब कहीं ना कहीं एक नुकसान वाली चीज़ हो गई। अगर आप इसको देखेंगे तो वन पॉइंट समथिंग कुछ आ रहा है, मतलब एक वस्तु खरीद रहे हो, है ना, और यहाँ पर आपको उतने ही पैसे में डेढ़ वस्तु बेचनी पड़ी, मतलब कि एक तरीके से ये नुकसान हो गया। बस वही फॉर्मूला लगा के आप क्या करेंगे, इसको सॉल्व कर लेंगे। यहाँ से पता चल गया अपन को लॉस परसेंट हो रहा है, फॉर्मूला तो वही रहेगा, सीपी आगे आ जाएगा क्योंकि इसमें क्रय मूल्य बड़ा होगा और विक्रय मूल्य क्या हो जाएगा अपना छोटा हो जाएगा, क्योंकि खरीद ज्यादा में रहे और कम में बेच रहे हो, मतलब नुकसान है। तो CP minus SP divide by CP into hundred, ये वाला फॉर्मूला लगा के करोगे तो इसमें आपका लॉस निकल कर आ जाएगा, ठीक है। एक बार चाहो तो आप करके देख सकते हैं, ठीक है। जैसे इसको वापस से आप चाहें तो सीपी में कन्वर्ट करके देख लो, कोई दिक्कत नहीं है, ओके। या फिर इसको एसपी में कन्वर्ट करके बस आपको यहाँ पर वैल्यू रखनी है और आंसर लेके आना है, ओके। चलिए आगे बढ़ेंगे, अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे। जीएसएम क्या है, जीएसएम सिस्टम क्या है, ग्लोबल सिंक्रोनाइजेशन मॉड्यूल है, जनरल सिस्टम मोबाइल है, global system for mobile communication है या none of the above. What is the full form of GSM? आपने two G, three G, four G, five G network सुना है जो हम लोग अपने फ़ोन में यूज़ करते हैं इंटरनेट के लिए, कॉलिंग के लिए, तो उसी में ये पूछा हुआ है। तो जीएसएम होता है अपना टू जी के लिए, तो इसका फुल फॉर्म अपन को यहाँ पर बताना है, है ना। इसका फुल फॉर्म है global system for mobile communication. Option number C जो है अपना यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। ऐसे ही अपने सबके नाम देख लो, है ना। टू जी कब आया था, सबसे पहले तो सन देख लो, 1993 में आया था, थ्री जी 2001 में आ चुका था, फोर जी 2009 में आ चुका था, ठीक है, और फाइव जी आ चुका था 2018 में, ठीक है। अब ये जो है कौन सी टेक्नोलॉजी पर काम करता है, GSM, global system for mobile communication. ऐसे ही थ्री जी जो काम करता है अपना यू एम टी एस के ऊपर करता है, universal mobile for telecommunication system के ऊपर वर्क करता है। और फोर जी में आपने देखा होगा ना, एल टी लिखा हुआ रहता है जहाँ पर आपको नेटवर्क दिखाता है, एल टी लिखा हुआ आता है, है ना, that, that means long term evaluation, ठीक है। और फाइव जी जो है अपना एम आई एम ओ पे काम करता है।
मल्टीपल इनपुट मल्टीपल आउटपुट, ये आप देख सकते हैं। ठीक है, तो आपको ये चीज़ें ध्यान रखनी है। जैसे कि ये जीएसएम हो गया, लिख लो, global system for mobile communication अभी ऑप्शन में था। और ये वाला जो है यूएमटीएस के ऊपर कार्य करता है, यूनिवर्सल मोबाइल टेलीकम्युनिकेशन सर्विस के ऊपर। ये अपना एलटीई हो गया, है ना, लॉन्ग टर्म इवोल्यूशन हो गया। ठीक है, और ये मल्टीपल इनपुट मल्टीपल आउटपुट के ऊपर कार्य करता है। और इसमें सबसे ज़रूरी है बैंडविड्थ देखना। इसकी बहुत कम मतलब कंपैरिजन करें तो 25 मेगाहर्ट्ज़, इसकी भी 25 मेगाहर्ट्ज़, इसकी 100 मेगा और 5G का आप देख सकते हैं 30 गीगाहर्ट्ज़ टू 300 गीगाहर्ट्ज़ तक की ये अपन को सर्विस देता है। ठीक है, चलिए आगे बात करते हैं। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, एक पेज से दूसरे पेज पर जाने के लिए कर्सर का प्रयोग किस प्रकार से किया जाता है। एक पेज से दूसरे पेज पर मूव करना है, जैसे अभी जो स्क्रीन चल रही है मुझे नेक्स्ट स्क्रीन पर जाना है। ठीक है, तो मेरे सिस्टम में एक बटन होगा, ठीक है, उस बटन को कैसे या उस बटन का नाम क्या है जिससे मैं दूसरे पेज पर मूव कर सकती हूँ। कंट्रोल के साथ यदि मैं पेज अप दबाऊंगी तो मैं नेक्स्ट पेज के ऊपर मूव कर जाऊंगी। कंट्रोल के साथ पेज डाउन दबाया, दैट मीन्स ये इस तरीके से पीछे वाले पेज के ऊपर मूव कर जाऊंगी। ठीक है, मतलब इन दोनों का प्रयोग अपन को कर सकते हैं एक पेज से दूसरे पेज पर कर्सर को ले जाने के लिए। Control plus page up, control plus page down, okay, आगे और पीछे के लिए। चलिए आगे बात करते हैं, संयुक्त राष्ट्र द्वारा बच्चों के जीवन रक्षा, संरक्षण और विकास पर किस घोषणा वर्ष अपनाया गया था। मतलब यूनाइटेड नेशन ने बच्चों के जीवन रक्षा, बच्चों के संरक्षण के लिए, बच्चों के विकास के बारे में एक घोषणा पत्र दिया था। ठीक है, उसको कब एक्सेप्ट किया था कि हम लोग बच्चों के लिए ये सारी देखभाल यहाँ पर करेंगे, उनके सर्वाइवल, उनके प्रोटेक्शन, उनके डेवलपमेंट की ध्यान रखेंगे। 1989, 1990, 1991, बाणु में, 1990 यहाँ पर अपना करेक्ट है। 1990 में एक विश्व शिखर सम्मेलन हुआ था जिसमें सभी देश के जो है लोग आए थे और वहां पर इस पर बातचीत की गई थी। 29-30 सितंबर 1990 को न्यूयॉर्क शहर में संयुक्त राष्ट्र मुख्यालय में इसको आयोजित किया गया था। इसमें युवाओं और बच्चों के विकास, सुरक्षा और अस्तित्व के लिए 27 लक्ष्य रखे गए थे। ठीक है, जो डेवलपमेंट, बच्चों के सर्वाइवल और इससे कनेक्टेड थे। ठीक है, चलिए आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 8 की। अगेन मैथ्स का एक क्वेश्चन है जिसमें क्या पूछा गया है, यदि एक भिन्न के अंश में 200% की वृद्धि कर दी जाए और हर में जो है 350% की वृद्धि कर दी जाए तो परिणाम में भिन्न कितना हो जाता है, 5/12 हो जाता है। देखो इसको करने का एक शॉर्ट ट्रिक है, दोनों मेथड से समझ लेंगे, शॉर्ट ट्रिक से भी समझ लेंगे और ऐसे भी अपन इसको समझ लेंगे। देखो अंश को अपन मान लेते हैं x और हर को अपन मान लेते हैं y। ठीक है, इसने क्या बोला है कि 200% की वृद्धि हो रही है, दैट मीन्स हम लोग मान लेते हैं कि परसेंटेज में तो हमारा अंश 100x हो गया और हर कितना हो गया, 100y हो गया। अब इसमें 200% की वृद्धि हुई मतलब कितना हो गया, 300x हो गया। 100 में 200 जोड़ दो और 100 में 350 जोड़ दो, कितना हो जाएगा, 450y हो जाएगा। तो रिजल्ट कितना बनेगा, परिणाम में भिन्न जो बनेगा वो बनेगा 5/12। ठीक है, बस इसको सॉल्व करना है तो आपकी x बटे वाई की वैल्यू आ जाएगी। मूल भिन्न मतलब कि अंश बटे भर की बात हो रही है, पाँच बटे बारह 450 को उधर लेकर चले जाओ, उल्टा हो जाएगा और ये 300 नीचे आ जाएगा। बस इसको कट कर दो, ये तीन से कट हो जाएगा, है ना, और ये पंद्रह बार कट हो जाएगा, पाँच से ये दो बार कट हो जाएगा, तीन चौक बारह, तीनों पाँचों पंद्रह, मतलब ये आ जाएगा अपना, इधर क्या बच रहा है पाँच और नीचे बच रहा है आठ, पाँच बटे आठ अपना आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगर इस तरीके से आपको सॉल्व करना है, कुछ नहीं करना होता, जब भी अंश और हर वाले क्वेश्चन आते हैं इसमें हंड्रेड हंड्रेड आप जोड़ दो, दो सौ में ए जोड़ दोगे सौ तो तीन सौ हो जाएंगे और तीन सौ पचास में सौ जोड़ दोगे तो चार सौ पचास वाई हो जाएगा। परिणाम में भिन्न कितना आ गया, पाँच बटे बारह आ गया। ये तो हो गया डायरेक्ट करने का तरीका। और अगर आपको देखना है बेसिक कैसे होता है, ठीक है, तो आप कुछ नहीं करेंगे, वही वाली चीज़ हो जाएगी कि 200% की वृद्धि हो रही है, है ना, तो ये 200% की वृद्धि आपने कर दी, ठीक है, कुछ इस तरीके से आप करेंगे और सेम फॉर वाई के लिए करेंगे तो ये भिन्न कुछ बटे बटी में बनेगी। इस तरीके से भी आप चाहें तो इसको सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, इसमें बेसिक से करके बता रखा है कि 200% की वृद्धि होना, एक्स कुछ था उसमें 200% की वृद्धि, वाई में 350% की वृद्धि, है ना, इन दोनों को जब आप सॉल्व करोगे तो पाँच बटे बारह आना चाहिए। ठीक है, इस तरीके से जब आप सॉल्व करेंगे तो भी आपका आंसर सेम ही आएगा। तो ये डायरेक्ट तरीका है कि एक ही लाइन में आपका आंसर आ जाए। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर नाइन को देखिएगा, ये रीजनिंग का क्वेश्चन है। निम्नलिखित में से कौन सी उत्तर आकृति प्रश्न आकृति को पूर्ण करेगी? दैट मीन जहां पर क्वेश्चन मार्क लगा हुआ है वहां पर क्या आएगा। देखो इसको ये जितना जल्दी हो सकता है उतना जल्दी आप करने की कोशिश करेंगे। जैसे कि अपन को ये दिख गया है, एक एक चीज को आइडेंटिफाई करना है, है ना, जो बड़ी बड़ी हाईलाइट हो रही है, ये ऐसे है, ये ऐसे, मतलब यहाँ वाला जो होगा वो कुछ इस तरीके का होगा। ठीक है, ये तो अपन को समझ में आता है कि चारों चीजें इक्वल होनी चाहिए, चारों ब्लॉक इक्वल होना चाहिए, मतलब ये गलत हो गया, ये हो सकता है और ये हो सकता है, ये तो इस साइड वाला है तो ये भी गलत हो गया। ठीक है, ये चीज समझ में आती है कैसे सॉल्व करते हैं, मतलब आंसर या तो बी होगा या फिर डी होगा। ठीक है, अभी तक हमको इतना समझ में आया है। इसके बाद आप देखो इसमें तीन लाइन है तो इन दोनों में भी तीन लाइन है। ठीक है, अब इसमें देखो कि ये वाला छायांकित भाग है, ये वाला शेडेड भाग है, ये वाला खाली है, मतलब सामने वाला भी खाली होना चाहिए, ये वाला खाली है तो बी अपना आंसर हो जाएगा, क्योंकि डी में क्या कर रखा है, इसको हाईलाइट कर रखा है। ठीक है, तो अगर मैं ये हाईलाइट कर दूंगी तो ये अकेला रह जाएगा। ठीक है, मतलब आमने सामने वाली चीजें इक्वल है सीधी सी भाषा में, तो ये और ये चीजें क्वेश्चन मार्क वाली चीजें भी इक्वल होनी चाहिए, मतलब करेक्ट आंसर क्या हो गया, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। ठीक है, जितनी ज्यादा इनकी प्रैक्टिस करोगे उतने से ही आपको देखते से ही क्वेश्चन समझ में आने लग जाएंगे। अगला क्वेश्चन देखिएगा, राष्ट्रीय महिला आयोग अधिनियम को किस वर्ष लाया गया था, है ना, तो महिला आयोग अधिनियम आया था अपना 1990 के अंदर। ठीक है, 1990 अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, ये चीज ध्यान रखना आप लोग, महिला आयोग अधिनियम 1990 जो है इसको पारित किया गया था। कब पास हुआ था, 1990। आगे बात करते हैं डेटाबेस भाषा जो आपके डेटाबेस में डेटा तक पहुंचने और उसको बनाए रखने की अनुमति देता है उसे क्या कहा जाता है। ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, मतलब अपन बोल सकते हैं कि एसक्यूएल से कनेक्टेड ये क्वेश्चन है कंप्यूटर के।
इसमें डेटाबेस भाषा जो आपके डेटाबेस में डेटा तक पहुँचने और उसको बनाए रखने की, उसको मेंटेन करने की अनुमति देता है, उसको DCL, DDL, DML क्या कहा जाएगा? तो करेक्ट आंसर यहाँ पर DML है, ऑप्शन नंबर सी। लेकिन ये DCL, DML होते क्या है? जस्ट आप एक इमेजिन करो कि आपको एक शीट यहाँ पर भरनी है, आपको ये काम दिया जाएगा कि एक्सेल शीट भरनी है, कितनी महिलाओं ने टीके लगवा लिए, कितने बच्चों ने लगवा लिए, कितनी महिलाएँ इस राज्य को छोड़कर जा चुकी हैं। क्योंकि इन जनरली होता है कि कोई एक स्टेट से दूसरे स्टेट में जाता है तो फिर डेटाबेस से हम लोग वो हटा देते हैं कि अब ये यहाँ पर टीके नहीं लगवाएँगे, इस तरीके से चीज़ें होती है, राइट। तो मान लो आपके सामने ये चीज़ें आती है, तो आप क्या करेंगे, जो डेटाबेस फिल करते हैं वो कुछ इस तरीके से टेबल फॉर्मेट में फिल किया जाता है। तो इसके कई सारे टाइप होते हैं, है ना, जैसे अपन देख लेते हैं कौन-कौन से टाइप होते हैं, फिर एक एक को समझेंगे। सबसे पहले होता है डीडीएल, डेटा डेफिनेशन लैंग्वेज। दूसरा होता है data query language, data manipulation language, data control language, transaction control language. ठीक है, अब डेटा डेफिनेशन से क्या समझ में आ रहा है, ये वर्ड सारे इंग्लिश में ही हैं और आपको इंग्लिश में ही याद रखना है, क्योंकि हिंदी में ट्रांसलेट करोगे तो कंप्यूटर ऐसा है कि वो आपको इंग्लिश में ही पढ़ना पड़ेगा, हिंदी में तो कुछ और ही मीनिंग इनके निकल जाएँगे। डेटा डेफिनेशन में आप डेटा को डिफाइन करते हैं। डेटा को डिफाइन करना, जैसे कि एक महिला है, उसकी आयु कितनी है, उसका मोबाइल नंबर कितना है, उसकी ग्रेजुएशन क्या है, एक एक व्यक्ति की आपने सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर डाल दी है कि वो कौन से शहर में रहती है, वो कौन से राज्य से बिलोंग करती है, ऐसे, है ना। आपने उस व्यक्ति का जस्ट लाइक मेरा पूरा डेटा यहाँ पर डिफाइन कर दिया एक टेबल के अंदर, तो ये हो गया डेटा डेफिनेशन लैंग्वेज। अब डीक्यूएल में क्या होता है कि क्वेरी मतलब कि आप उससे पूछ रहे हैं कि ये कौन से राज्य से है या फिर इसका मोबाइल नंबर क्या है, तो इस तरीके से इंफॉर्मेशन निकल कर आ जाएगी। डीएमएल जो भी अपना आंसर भी था, डेटा मैनिपुलेशन लैंग्वेज, इसमें क्या होता है कि यहाँ पर मुझे कोई भी इंफॉर्मेशन चेंज करनी, जस्ट लाइक मेरा मोबाइल नंबर चेंज हो गया तो वहाँ पर जो है मेरा मोबाइल नंबर अपडेट करना पड़ेगा, या फिर मैं किसी दूसरे राज्य में जा रही हूँ, दूसरे स्टेट में जा रही हूँ, ठीक है, तो वहाँ पर मेरी वो इन्फॉर्मेशन जो है वो चेंज करनी पड़ेगी, या फिर मैंने अपना कोई भी आधार कार्ड अपडेट करवाया तो वो सारी इन्फॉर्मेशन अगर डेटा मेरा चेंज करना है वो किसके थ्रू होगा, डीएमएल के थ्रू होगा। लेकिन ऐसी ही एक चीज़ यहाँ पर कंफ्यूज करती है डीडीएल करके, ठीक है। मेन जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो इन दोनों से ही पूछे जाते हैं क्योंकि ये दोनों टॉपिक ही कंफ्यूजिंग है। डीडीएल डेटा डेफिनेशन लैंग्वेज ऐसा होता है कि अभी तक आपने सात कॉलम बनाए थे एक एक व्यक्ति की इंफॉर्मेशन के लिए, जैसे मेरी जितनी इंफॉर्मेशन है उतनी ही आपकी भी इंफॉर्मेशन नेक्स्ट लाइन में डाली गई है, ठीक है। अब आपके इसमें एक ऊपर से आपको आदेश आया कि इन सभी लोगों के आपको आधार कार्ड नंबर डालने, तो अब क्या करना पड़ेगा, आपको एक अलग से कॉलम बनाना पड़ेगा और अब उसमें आधार कार्ड नंबर ऐड करेंगे, ठीक है। तो अगर आप डेटाबेस में चेंज करते हैं, जैसे कोई भी कॉलम अपडेट कर दिया, कोई भी रो ऐड कर दी, है ना, जैसे कोई भी नई इन्फॉर्मेशन आपको डालनी है तो वो डीडीएल के थ्रू डलेगी। लेकिन अगर मेरी कोई इन्फॉर्मेशन पर्सनल, मेरी कोई इन्फॉर्मेशन चेंज करनी है तो वो डीएमएल के थ्रू डलेगी। तो ऐसा बोला जाता है कि डेटा डेफिनेशन लैंग्वेज जो है डेटाबेस में मॉडिफिकेशन कर सकता है, मतलब डेटाबेस मतलब जो बड़ी इन्फॉर्मेशन है, जैसे कोई चीज़ ऐड करनी है, कम करनी है, जैसे इनको कोई ज़रूरत नहीं है कि आप किस स्टेट के हैं, तो वो वाला कॉलम हटा दो, तो वो किसके थ्रू होगा, डीडीएल के थ्रू होगा। लेकिन डीएमएल के थ्रू मेरा स्टेट चेंज हो सकता है, मतलब पर्सनल इन्फॉर्मेशन चेंज करनी है तो किसके थ्रू करेंगे, डीएमएल के थ्रू। मतलब डेटा चेंज करना है तो डीएमएल के थ्रू होगा और डेटाबेस चेंज करना है तो डीडीएल के थ्रू होगा। ठीक है, ये चीज़ आपको थोड़ी सी इसमें ध्यान रखनी है। डीसीएल जो होता है डेटा कंट्रोल लैंग्वेज होता है, एक तरीके से आप उस डेटा को कंट्रोल करके चल सकते हैं। और ट्रांजैक्शन कंट्रोल लैंग्वेज मतलब आपने क्या-क्या यहाँ पर एक्टिविटी परफॉर्म करी है, आपने कोई चीज़ ऐड करी है, कुछ भी एक्स्ट्रा एक्टिविटी जो होगी वो इसमें हो जाएगी। आपने कोई कमांड दी है कि मुझे इन सारे व्यक्तियों का जो है मोबाइल मोबाइल नंबर एक साथ एक फॉर्मेट में चाहिए, तो उस तरीके से आप इसमें डालकर, है ना, अपना कोड डालकर निकाल सकते हैं। इस तरीके से होती है ये चीज़। चलिए आगे बढ़ जाते हैं। पेप्सिन एक बार और मैं आपको चलो क्वेश्चन भी दिखा देती हूँ फिर से। क्वेश्चन में कुछ इस तरीके से पूछा था कि डेटाबेस भाषा जो आपको डेटाबेस में डाटा तक पहुँचने में मदद करेगा, तो अगर आपको डेटा तक पहुँचना है तो डीएमएल होगा। और अगर यही क्वेश्चन ऐसा पूछता कि डेटाबेस भाषा, भाषा में जो आपको डेटाबेस तक पहुँचने में मदद करेगा, तो आपका आंसर यहाँ पर क्या हो जाता, डीडीएल हो जाता। ठीक है, दोनों चीजें ध्यान रखना, क्योंकि अगर एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा गया दैट मीन्स इससे भी एडवांस क्वेश्चन आपसे अब एग्जाम में पूछा जा सकता है। ओके, चलिए आगे बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। पेप्सिन किसका उदाहरण है, एंजाइम का, विटामिन का, हार्मोन का या फिर लिपिड का? तो पेप्सिन आप सभी को पता है ये एक प्रकार का एंजाइम होता है। ऑप्शन नंबर वन यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। आप इस लिस्ट में सारी चीजें देख सकते हैं कि इसकी लोकेशन कहाँ पर है, दैट मीन्स ये कहाँ पर होता है। पेप्सिन पेप्टाइड बॉन्ड होते हैं, पेप्टाइड बॉन्ड यहाँ पर होते हैं। इनका पीएच डेढ़ से दो के बीच में होता है, एसिडिक प्रवृत्ति के ये होते हैं, स्टमक में ये पाया जाता है। सुक्रोज आप देख सकते हैं, ठीक है, सिक्स पॉइंट टू इसका पीएच रहता है, छोटी आंत में ये पाया जाता है। एमाइलेज एंजाइम जो है सिक्स पॉइंट सेवन से सेवन इसका पीएच रहता है, पैनक्रियाज अग्नाशय में ये पाया जाता है। यूरिस लीवर में पाया जाता है। ट्रिप्सिन जो एंजाइम है ये स्मॉल इंटेस्टाइन छोटी आंत में ही पाया जाता है। लाइपेस लिपिड्स होते हैं, है ना, जो प्रोटीन का पाचन करते हैं, पेनक्रियाज में ये पाया जाता है। ठीक है, तो ये चीजें आपको ध्यान रखनी है कि कौन कहाँ पर पाया जाता है। पीएच इतना जरूरी नहीं है, है ना, बाकी फिर भी आप ध्यान रख सकते हैं इस चीज को। अगला क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखिएगा, अगेन एक मैथ्स का क्वेश्चन है जिसमें ये पूछा गया है किसी राशि पर चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज के अंतर, ठीक है, कंपाउंड इंटरेस्ट और सिंपल इंटरेस्ट के बीच का अंतर दो वर्ष, मतलब समय अपन को दे रखा है दो वर्ष और दर दे रखी है चार प्रतिशत की दर से डिफरेंस कितना है, छप्पन रुपए है। ठीक है, क्वेश्चन देखकर आप ये लिख पा रहे हैं कैसे इसको सॉल्व किया जाता है।
ठीक है, अब इसको कैसे सॉल्व करेंगे, इसकी एक तो ट्रिक भी होती है और एक बेसिक से सॉल्व करने का तरीका भी होता है, दोनों चीज़ें यहाँ पर होती है। तो पहले आपको ट्रिक दिखा देते हैं, ट्रिक से डायरेक्टली आंसर कैसे आता है। जब भी दो वर्ष के लिए पूछे तो आपको इसको कैसे सॉल्व करना है, सी आई माइनस एस आई, मतलब क्वेश्चन यही हो और आपको ये दो वर्ष के लिए पूछा हो, है ना, सी आई माइनस एस आई दो वर्ष के लिए P R square divide by hundred का होल स्क्वायर। ठीक है, ये शॉर्ट ट्रिक होती है इसको सॉल्व करने की। सी आई माइनस एस आई का डिफरेंस कितना दे रखा है, छप्पन, कितने वर्ष के लिए, दो वर्ष के लिए। ठीक है, तो यहाँ पर आपको मूलधन निकालना है, मूलधन बोल रखा है इसने कि आपको क्या करना है, सम फाइंड आउट करना है। आर का स्क्वायर मतलब चार का स्क्वायर हो जाएगा और नीचे कितना है, हंड्रेड का होल स्क्वायर है, तो हंड्रेड इंटू हंड्रेड हो जाएगा। बस इसको सॉल्व करोगे तो आपका आंसर आ जाएगा। पी को इधर ही रहने दो, सौ को ऊपर लेकर चले जाओ, नीचे कौन है, चार इंटू चार, इसको कट कर लो, चार से कितनी बार कट हो जाएगा, पच्चीस बार, ये भी पच्चीस बार। ठीक है, तो ये छह सौ पच्चीस इंटू छप्पन हो जाएगा और नीचे तो कुछ बचा ही नहीं है, बस यही हो गया, यही आपका आंसर है। आप इसको सॉल्व करेंगे तो पच्चीस पच्चीस का दो बार कर लो या छप्पन का आप इसमें मल्टीप्लाई कर लें, छः पाँच तीस, चलो एक बार आप करके देख लो इसको, है ना, इकतीस बत्तीस तैतीस वाला पैंतीस हजार आपका इसमें आंसर आ जाएगा। ठीक है, पैंतीस हजार जो है आपका टोटल मूलधन आ जाएगा। या आप ऐसे भी कर सकते हैं, पच्चीस का पहले छप्पन में मल्टीप्लाई कर ले और फिर पच्चीस का कर ले, तो पच्चीस का पहाड़ा बोलना आसान रहेगा, है ना। पच्चीस पाँच एक सौ पच्चीस, पच्चीस छः एक सौ पचास होते हैं, इसमें एक सौ पच्चीस जोड़ दें आप, ठीक है, ये हो जाएगा, और फिर इसमें पच्चीस का मल्टीप्लाई कर लें, ठीक है, तो ये आपका आंसर आ जाएगा पैंतीस हजार रुपये। ओके, ये तो हमने किया ट्रिक के थ्रू, ये ट्रिक लिख लेना आप लोग, काम आएगी जब भी दो वर्ष के लिए निकालना हो और डिफरेंस दे रखा हो सी आई और एस आई का, तो P R square divide by hundred का होल स्क्वायर आप यहाँ पर लगा सकते हैं। लेकिन अगर आपको नहीं जमता है ट्रिक के थ्रू तो आप ऐसे भी कर सकते हैं, टी दो वर्ष दे रखा है, समय आपको ये जो है दर जो है आपको चार प्रतिशत दे रखी है, डिफरेंस आपको दे रखा है छप्पन का, तो आप सबसे पहले एस आई का फॉर्मूला लगा लें, P R T by hundred, ठीक है, फिर आप सी आई का लगा लें, ठीक है, सी आई का क्या होता है, ठीक है, ये वाला, फिर इन दोनों का डिफरेंस करके उसके बराबर में आप छप्पन लिखें तो भी आपका आंसर यहाँ पर आ जाएगा। ठीक है, लिख कर देखना है तो आप कर सकते हैं। पी हमको यहाँ पर निकालना है, ठीक है, आर हमारे पास चार दूना आठ हो गया, आर और समय, ठीक है, तो ये एट पी बाई हंड्रेड अपनी एस आई की वैल्यू हो गई। सी आई का पी हमको पता नहीं है, यहाँ पर आर की वैल्यू चार है, मतलब एक सौ चार बटा सौ का होल स्क्वायर माइनस वन यहाँ पर हो गया।
ठीक है, ये अपन बस होल स्क्वायर इसी को सॉल्व कर रहे हैं। छब्बीस का स्क्वायर छः सौ छिहत्तर बटे छः सौ पच्चीस पी माइनस पी अपन इसको लिख सकते हैं क्योंकि पी का अपन अंदर मल्टीप्लाई करेंगे। ये अपनी सी आई की वैल्यू आ गई, ठीक है, ये सी आई की आ गई और ये एस आई की आ गई। बस इन दोनों का डिफरेंस अपन को निकालना है क्योंकि इसने बोला था सी आई और एस आई का डिफरेंस आपका छप्पन है। तो इस वैल्यू को लिख लो, छह सौ छिहत्तर में से और सॉल्व कर लो एक स्टेप और, छः में से पाँच गए इक्यावन, इक्यावन बटा छः सौ पच्चीस पी इसका आंसर है। मतलब सी आई की वैल्यू इक्यावन बटा छः सौ पच्चीस पी है, एस आई अपना है आठ पी बाई हंड्रेड, आप चाहे तो चार से कट कर लेना। तो यहाँ से आपकी पी की वैल्यू भी निकालोगे तो पैंतीस हज़ार आ जाएगी। छः सौ पच्चीस और सौ का एलसीएम लोगे तो पच्चीस सौ कुछ अपना इसका एलसीएम आ जाएगा। ठीक है, इसका आप मल्टीप्लाई करेंगे तो पी की वैल्यू आपको पैंतीस हज़ार यहाँ पर मिल जाएगी। कुछ नहीं करना है, आप ट्रिक से सॉल्व करें तो ट्रिक से कर लें, और जैसा क्वेश्चन में दे रखा है सी आई और एस आई का, मतलब ऐसे देख लो कि सी आई और एस आई का डिफरेंस छप्पन है। यहाँ पर आप पूरा सी आई चक्रवर्ती ब्याज का फॉर्मूला लगाएं, यहाँ पर साधारण ब्याज का लगाएं और उसको छप्पन के बराबर रख दें। ओके, चलिए आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर चौदह की। निम्नलिखित में से कौन सी योजना के साथ सार्वजनिक स्वास्थ्य सुविधाओं के लिए स्वच्छता दिशा निर्देश जारी किया गया था? अब ये तो उस समय का करंट अफेयर्स था, लेकिन 2023 में भी अभी भी इसके ऊपर रिपोर्ट आती है। तो इस योजना का नाम है कायाकल्प योजना। ठीक है, 2023 में भी इस रिपोर्ट को अपडेट किया गया था। ये हेल्थ मिनिस्ट्री के द्वारा लॉन्च की गई एक योजना है। Kayakalp Yojana is a national initiative by the Ministry of Health and Family Welfare to improve the quality of health care facilities in India. Health, hygiene, cleanness, infection control, इन सब के बारे में ये जानकारी फैलाती है। तो इस योजना का नाम क्या है? कायाकल्प योजना। ठीक है, चलिए आगे बात करते हैं। ये रीजनिंग वाला क्वेश्चन है, बट अपन इसको बोल सकते हैं कि कंप्यूटर का भी एक क्वेश्चन है, बेसिक नॉलेज है। अगर इसने बोला है कि नेट को कॉम कहा जाता है, कॉम को डॉट ओ आर जी कहा जाता है, डॉट ओ आर जी को डॉट इन कहा जाता है। What is the name of the website of Flipkart? अब आपको पता है कि फ्लिपकार्ट जो है अपनी कौन सी वेबसाइट है? ई कॉमर्स वेबसाइट है। ठीक है, ई कॉमर्स वेबसाइट जो होती है इनके पीछे क्या लगता है? डॉट कॉम अपना लगता है, है ना। ये मतलब अपना एक बेसिक नॉलेज था। जो गवर्नमेंट वेबसाइट्स होती है तो जी ओ वी उनके पीछे लग जाता है, कोई ऑर्गेनाइजेशन तो डॉट ओ आर जी उनके पीछे लग जाता है। ठीक है, इस तरीके से ये चलता है अपना, किस वेबसाइट का, कौन सी वेबसाइट किस तरीके की है तो उसके पीछे उस तरीके का एक्सटेंशन लगता है। तो फ्लिपकार्ट ई कॉमर्स वेबसाइट है तो डॉट कॉम उसके पीछे यहाँ पर लग जाएगा। अब इन्होंने क्या बोला है कि डॉट कॉम को डॉट ओ आर जी लिखा जाता है। ठीक है, तो अब अपन को बताना है डॉट कॉम के लिए, तो डॉट कॉम का आंसर क्या हो जाएगा? Dot O R G, that means Flipkart dot O R G अपना आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो कुछ इस तरीके से इन क्वेश्चंस को यहाँ पर सॉल्व किया जाता है। क्लियर है यहाँ तक? चलिए एक क्वेश्चन और अपन यहाँ पर सॉल्व करते हैं। राष्ट्रीय बीमा स्वास्थ्य योजना के लाभार्थियों को एक वर्ष में पंजीयन शुल्क के लिए कितनी राशि देनी पड़ती है? जितने भी राष्ट्रीय स्वास्थ्य बीमा योजना के व्यक्ति हैं, जब वो अपना रजिस्ट्रेशन करवाएंगे तो कितने रुपए में वो करवा सकते हैं? मात्र तीस रुपए में वो अपना रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। प्रत्येक परिवार को तीस हज़ार रुपए तक का हेल्थ इंश्योरेंस यहाँ पर दिया जाता है और पांच सदस्यों को इसमें शामिल किया जाएगा। ठीक है, परिवार के जो पांच सदस्य हैं, अगर इससे ज़्यादा वो इसमें इंक्लूड नहीं होंगे, परिवार के पांच सदस्यों को, मैक्सिमम पांच सदस्यों को इसके अंदर कवर किया जाएगा। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा। ड्रैग और ड्रॉप के द्वारा सेल कंटेंट की प्रतिलिपि बनाने के लिए दबाएं। कौन सी कुंजी को दबाया जाता है, कौन सी की को प्रेस किया जाता है? जस्ट लाइक आपका एक्सेल है, जैसे आप एक्सेल शीट में बैठे हुए हो, है ना, वही क्या आप इसमें आपने सब व्यक्तियों के नाम लिखे हुए हैं और उसके आगे वाले कॉलम में आपने एज लिखी हुई है। ठीक है, अब आपको क्या करना है, इसको कहीं कॉपी करना है। ये नाम वाला जो पूरा आपको सेल दिख रहा है, सेल मतलब पूरा एक कॉलम, ठीक है, इस सेल को आपको कहीं कॉपी करना है तो आपने क्या करा, इसको सिलेक्ट करके रखा हुआ है। जब भी आप इसको सिलेक्ट करेंगे तो इसे dot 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 line बन जाती है ब्लैक कलर की। दैट मीन्स आपने इसको क्या कर लिया है, सिलेक्ट कर लिया है। ठीक है, अब इसकी प्रतिलिपि बनाने के लिए to copy cell content using drag and drop, drag and drop के थ्रू अगर आप इसको कॉपी करना चाहते हैं तो आप किस की का प्रयोग करेंगे, कंट्रोल की का प्रयोग करेंगे। इसमें ऑप्शन में है नहीं, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, नन ऑफ द अबव अपना आंसर हो जाएगा। कंट्रोल की का प्रयोग अपन को यहाँ पर करना पड़ता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिएगा, एक्सोप्थैल्मिक ग्वाइटर जो है किसका कारण है? थायराइड का अतिस्रावण हो जाना, थायराइड का अल्पस्रावण हो जाना, पैराथायराइड का अतिस्रावण, पैराथायराइड का अल्पस्रावण यहाँ पर हो जाना। तो ग्वाइटर रोग तो आपने सुना है, घेंघा रोग आपने यहाँ पर सुना है, है ना, कि थायराइड ग्रंथि यहाँ पर बढ़ जाती है। तो अब यहाँ पर एक्सोथर्मिक दैट मीन्स उससे भी थोड़ा एक्सेसिव लेवल का, ठीक है, एक अगर नॉर्मल हो रहा है तो यहाँ पर जो थायराइड ग्रंथि होती है वो बढ़ जाती है। लेकिन इस वाली बीमारी में क्या होता है कि थायराइड का अतिस्रावण होने लग जाता है, आइस का जो बॉल है वो कुछ इस तरीके से बढ़ जाती है। थायराइड ये गले वाला दिक्कत तो होता ही है, लेकिन साथ में पूरा दिक्कत यहाँ पर होने लग जाता है और बहुत एक्सेसिव लेवल पर हो जाता है, बीपी भी बहुत हाई इसके अंदर रहता है। तो हम लोग इसका बोल सकते हैं कि थायराइड का क्या हो जाना, अतिस्रवण होने के कारण जो है ये वाली समस्या यहाँ पर उत्पन्न होती है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर वन यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। आगे बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। सती समिति रोकथाम अधिनियम 1987 के अंतर्गत निम्न में से कौन सी महिलाओं को सती की श्रेणी में रखा जाता है? ठीक है, सबसे पहले एक महिला जिनको अपने मृतक संबंधी के देह के साथ उनके स्वच्छतापूर्ण जला दिया जा रहा है, एक महिला जिनको अपने मृतक पति के देह के साथ जबरदस्ती जला दिया जा रहा है, दोनों को ही किसमें रखा जाता है, सती की श्रेणी में यहाँ पर रखा जाता है। ठीक है, इसको प्रोविजन, इसको रोकना है, इस प्रकार की जो चीजें जो पुराने समय में होती थी उसको रोकने के लिए कमेटी यहाँ पर बनाई गई है, तो दोनों ही को ही इसके अंदर कंसीडर किया जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी। अगेन ये मिरर इमेज वाला क्वेश्चन है।
निम्न में से कौन सी उत्तर आकृति दी गई प्रश्न आकृति की सही दर्पण प्रतिबिंब होगी जब दर्पण को रेखा एम एन पर रखा जाता है? जब इस दर्पण को रेखा एम एन के ऊपर रखा जाएगा तो इसका प्रतिबिंब कैसे बनेगा? जैसे अब जब आप खुद को मिरर में देखते हो तो आप इमेजिन करो, अगर आप सीधे खड़े हो तो आप सीधे ही दिखोगे, उल्टे तो दिखोगे नहीं। मतलब अगर एरो नीचे है दैट मीन्स एरो वापस से आपको नीचे ही दिखेगा, ठीक है। तो अब आप ये देखो कि यहाँ पर एरो नीचे है तो ऊपर वाले जो ऑप्शन है वो वैसे ही गलत हो गए। दैट मीन्स आपका आंसर या तो सी होगा या फिर डी होगा। जो ये इस साइड डॉट आपको दिख रहा है ये किस साइड चला जाएगा, इस साइड चला जाएगा। तो इस प्रकार से इसका मिरर इमेज बन जाएगा। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, ठीक है। ये इधर है तो ये किधर आ जाएगा, इस साइड आ जाएगा, और ये वाला हिस्सा इस साइड आ जाएगा, और एरो जैसा है वैसा ही रहेगा, ठीक है। बस ये ध्यान रखना है कि अगर नीचे है तो नीचे ही रहेगा, इससे ये दो ऑप्शन आपके गलत हो जाएंगे। ओके, तो ये ट्वेंटी क्वेश्चन अपन ने यहाँ पर कंप्लीट कर लिए हैं। नेक्स्ट ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन और हैं, पैंतालीस क्वेश्चन है, तो नेक्स्ट ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन हम लोग अपनी अगली क्लास में कंप्लीट करेंगे। तब तक आप इन क्वेश्चंस की और अच्छे से प्रैक्टिस कर लेना। इस टाइप के जितने भी क्वेश्चंस हैं उनकी आप प्रैक्टिस ज़रूर से कर लीजिएगा, क्योंकि हर पेपर में लेवल यही है, बहुत हार्ड लेवल नहीं है मैथ्स रीजनिंग का। बेसिक क्वेश्चंस जो हैं, जो ट्रिकी होते हैं, ट्रिक्स से आप सॉल्व कर सकते हैं, वही क्वेश्चन एग्जाम में पूछे गए हैं। ओके, सो मिलते हैं हम लोग अपनी नेक्स्ट क्लास में। और साथ ही इसका जो पीडीएफ है, पेपर का पीडीएफ आपको फीमेल सुपरवाइजर करके एक स्टडी मटेरियल हमारा फोल्डर है ऐप पर, वहाँ पर इसका पूरा पीडीएफ मिल जाएगा, तो वहाँ से भी आप और क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर सकते हैं, ठीक है। और जितनी भी इंपॉर्टेंट पीडीएफ है, जैसे इसमें किसी भी कमेटी के बारे में बात करी है, महिला आयोग के बारे में बात करी है, कायाकल्प के बारे में बात करी, तो इनका जो ऑफिशियल डेटा हमको मिलता है गवर्नमेंट साइट से, वो भी आपको उसी फोल्डर में मिल जाएगा, तो वहाँ से जाकर भी आप उसके बारे में डिटेल और विस्तृत जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। ओके, सो सेशन को ओवर करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। Thanks for watching.